कहिए कैसे हैं आप? खुश रहना है तो कुछ बातों की परवाह करना छोड़ना पड़ेगा। देखिए, खुश तो हम सभी रहना चाहते हैं, ऐसा तो कोई भी नहीं है जो खुश ही ना रहना चाहता हो। पर क्या होता है कि जाने अनजाने हम कुछ ऐसा कर जाते हैं अपने डेली लाइफ में, कुछ ऐसा कर जाते हैं कि खुद ही खुशियों को अपने से कोसों दूर कर देते हैं। अब सोचने वाली बात यह है कि हम क्या कर जाते हैं, हम तो चाहते हैं कि खुश हों, खुशियाँ आएँ, पर हम खुद ही ऐसा करते हैं। ऐसा क्या करते हैं, ऐसी क्या बातें हैं जिनकी परवाह करना हमें बंद करना पड़ेगा। तो इसी बारे में मैं आज आपको बता रही हूँ सात बातें। पहली बात तो ये कि लोग क्या कहेंगे, इस बारे में तो हम बहुत ज़्यादा सोचते हैं कि क्या कहेंगे। हम जो करना चाहते हैं, हमें जो पसंद है वो नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि लोग क्या कहेंगे। जैसे कि मान लीजिए एक आदमी है, लड़का है, उसको कुकिंग बहुत पसंद है, पर वो नहीं कर पा रहा क्योंकि लोग क्या कहेंगे कि लड़का होके खाना बनाता है। एक लेडी है, उसको ड्राइविंग बहुत पसंद है, वो कैब ड्राइवर बनना चाहती है, पर वो नहीं बन पा रही। क्यों? क्योंकि लोग क्या सोचेंगे कि देखो लड़की होके ड्राइविंग करती है, ड्राइवर है ये। तो उनको लोगों की वजह से दूसरा काम करना पड़ रहा है, जो पसंद है वो नहीं कर पा रहे। तो उससे क्या हुआ, जबरदस्ती कर रहे हैं ना वो काम। अब अब जो भी काम कर रहे हैं वो जबरदस्ती कर रहे हैं, उनकी पसंद का है ही नहीं वो, पर उनको करना पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि लोग क्या कहेंगे। तो देखिए सीधी सी बात है, लोगों का काम ही कहना है। हम कुछ करेंगे तो वो कहेंगे, नहीं करेंगे तो भी कहेंगे, उनकी तो आदत ही है। तो उनके हिसाब से ना चल के अपने हिसाब से चलिए, जो पसंद है वो कीजिए और उस पे लगे रहिए। अगर लोग कहते हैं तो उसको अनसुना कर दीजिए, तभी हम कुछ बन पाएंगे। नहीं तो कोई लोगों के कहने पे तो हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे लाइफ में, आगे बढ़ ही नहीं पाएंगे, एक कदम भी नहीं उठा पाएंगे। इतना लोग कहते हैं, इतना बात बात पे लोग कहते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम लोग क्या कहेंगे, चार लोग क्या कहेंगे, ये चीज़ पर ध्यान देना बंद कर दें। दूसरा पॉइंट इसमें आता है कि जब हमारे साथ कुछ गलत या बुरा हो जाए, जैसे कि मान लीजिए कि एक आदमी का एक्सीडेंट हो गया या एक घर में चोरी हो गई, मतलब परिवार के लोग बाहर गए थे, चोरी हो गई, जब वो वापस आए उन्होंने देखा और अब वो हाथ पे हाथ रख के बैठे हैं, या जिसका एक्सीडेंट हुआ है वो बैठ गया कि अब तो एक्सीडेंट हो गया, अब क्या होगा, सब खत्म हो गया, ये वो। तो प्रॉब्लम्स किसी ना किसी वे में आती रहती हैं। मतलब हम ज़िंदगी में जी रहे हैं, हमारे साथ प्रॉब्लम्स का चोली दामन का साथ होता है, मतलब वो तो आएंगी आएंगी। अब देखिए जैसे कि हम कितने भगवान के किस्से कहानियाँ भी पढ़ते हैं, पूजा भी करते हैं, जब हम भगवानों की कहानियाँ सुनते हैं तब हम ये नहीं देखते कि उनके साथ भी तो कितनी परेशानियाँ आई हैं। पर होता क्या है कि प्रॉब्लम को हमें डील करना आना चाहिए।
फेस करना आना चाहिए। परेशानियां तो मान के चलिए तो आएंगी आएंगी, किसी ना किसी वे में कोई ना कोई किसी ना किसी तरह की तो परेशानी हमें आएगी ही आएगी, पर हमें उसको डील करना आना चाहिए कि हमने इसका सामना कैसे करना है, फेस कैसे करना है। इस चीज पर यह नहीं है कि बस हाथ रख, पे हाथ रख के बैठ गए कि नहीं अब तो कुछ नहीं हो सकता, अब सब खत्म हो गया, अब कुछ नहीं हो सकता, अब लाइफ खत्म, मतलब एक फुल स्टॉप लग गया। ऐसा कुछ भी नहीं है। फिर इसमें तीसरा पॉइंट आता है जब किसी ने हर्ट कर दिया, हमें दुख पहुंचाया, किसी ने हमें दुख पहुंचाया और हमने अपने आप को कमरे में बंद कर लिया, उसने मुझे ऐसा कहा, उसने मुझे ऐसा कहा, उसने मुझे ऐसा क्यों कह दिया, उसकी हिम्मत कैसे हुई, ये क्या हुआ, और खुद को बंद कर लेंगे, खाना पीना छोड़ देंगे, किसी से बात करना बंद कर देंगे। अरे आप ये सोचिए कि उसने कहा है, आपने नहीं कहा, उसने कहा है, नुकसान उसका हुआ है क्योंकि उसने हमें खो दिया। हम उसकी ना जाने कितनी तरह से हेल्प कर सकते थे, काम आ सकते थे, पर उसने हमें खो दिया तो नुकसान उसका हुआ ना। वो सोचे ना, हम क्यों सोच रहे हैं? यही गलती कर जाते हैं हम, यही खुशियों को कोसों दूर कर जाते हैं। उसको सोचने दो ना। ये चीज मन में होनी चाहिए कि हमने थोड़ा ना कुछ किया है, हमारा थोड़ी ना कोई कसूर है, उसका कसूर है, उसने कहा है, वो देखे। फिर इसमें चौथी बात आती है कि तुलना करना। ये हमारा ना ऑलमोस्ट फेवरेट होता है, मतलब बहुत कंपेयर करते हैं, बहुत कंपेयर करते हैं। वो देखो वो कितना अच्छा है, वो देखो उसके पास कितनी बड़ी गाड़ी है, काश ये गाड़ी मेरे पास होती, काश इतना बड़ा बंगला मेरे पास होता, अगर मैं मेहनत कर लेता तो आज ये नौकरी मेरी होती। मतलब अगर मगर काश किंतु परंतु, इनसे बाहर निकलिए, इनको बिल्कुल बिल्कुल इनसे ना बाहर निकल जाइए और जो है, जो एट प्रेजेंट है ना हमारे पास, उसमें खुश होइए। जो प्राप्त है वो पर्याप्त है, ये सोचिए। देखिए जो इच्छाएं हैं ना, जो ख्वाहिशें हैं, उनका कोई अंत नहीं है, अनंत है। मतलब एक हुई दूसरी शुरू हो गई, एक खत्म हुई दूसरी शुरू हो गई, मतलब कोई एंड नहीं है, एंडलेस है ये। मैं बहुत सिंपल सा एग्जांपल देती हूँ कि जैसे एक कपल है, शादी हुई तो बस एक बच्चा हो जाए, बच्चा हो गया, बस ये पढ़ जाए और क्या चाहिए, और कुछ नहीं चाहिए, पढ़ भी गया, बस इसकी नौकरी लग जाए और क्या चाहिए, नौकरी भी लग गई, अच्छा जी बस एक अच्छी सी लड़की से, प्यारी सी लड़की से शादी हो जाए और क्या चाहिए, शादी भी हो गई, बस एक बच्चा हो जाए और क्या चाहिए, दादी दादा बन जाए हम और क्या चाहिए, वो भी हो गया, चलो एक लड़की हो गई, बस एक लड़का हो जाए, एक फैमिली कंप्लीट हो जाए, एक लड़की हो गई, दो लड़की हो गई, फिर एक लड़का हो गया, अब ठीक है, बस अब इनकी ना शादी हो जाए, इनके बच्चे खिलाएं हम, मतलब कोई अंत है? कोई अंत नहीं है। इसलिए जो हमारे पास एट प्रेजेंट है ना, वो उसको हमें सोचना चाहिए पर्याप्त है और शुक्र करना चाहिए और उसी हिसाब से रहना चाहिए, बस ये बहुत ज़रूरी है। फिर इसमें पांचवा पॉइंट आता है कि हमें अक्सर हीन भावना आ जाती है, कॉम्प्लेक्स, कि देखो वो कितना इंटेलिजेंट है, वो कितना अच्छी तरह रहता है। तो अगर हम में किसी भी तरह की कमी है तो हम अपने आप को इम्प्रूव करें ना, इसमें दिक्कत क्या है? ये क्या मतलब हुआ कि हम कि बस कॉम्प्लेक्स में आ गए और हम खुद कुछ करने की कोशिश कर नहीं रहे। खुद को इम्प्रूव करें ना, अगर उसमें कोई खास बात है और हम उसकी तरह से बन सकते हैं, मतलब करनी चाहिए ना कोशिश। अगर हम कर सकते हैं तो हमें करनी चाहिए, खुद को इम्प्रूव करना चाहिए, दिक्कत क्या है? पर हम इस कॉम्प्लेक्स में कि नहीं देखो वो तो कितना अच्छा है, ये देखो वो कितना इंटेलिजेंट है, वो कितना सुंदर है और मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, मैं ऐसी नहीं हूँ। तो एक बात तो है, देखिए इम्प्रूव करने की हमेशा गुंजाइश रहती है और इम्प्रूव करना भी चाहिए। पर एक चीज़ और भी है कि बहुत ज़्यादा अच्छा होना भी अच्छी बात नहीं है, बहुत ज़्यादा अच्छा होना भी अच्छी बात नहीं है। इस बारे में मैं ज़्यादा इसलिए नहीं बताऊंगी क्योंकि मैंने कुछ समय पहले एक वीडियो बनाई थी इसी बारे में, उसका लिंक नीचे दे रही हूँ, वो ज़रूर देखिएगा। पर ये वाकई में सही बात है कि हम कई बार ये सोचते हैं ना कि हम बहुत अच्छे बने, उसकी भी हेल्प करें, इसकी भी हेल्प करें, ये भी करें, वो भी करें, तो बहुत अच्छा होना कई बार अच्छी बात नहीं होती। फिर इसमें नेक्स्ट पॉइंट आता है, हम हर चीज़ में ये सोचते हैं कि हम जो भी काम करें उसमें परफेक्शन होनी चाहिए। हम इस वजह से मतलब कोई गलती भी नहीं करते कि नहीं अगर हमने ये किया क्योंकि हम परफेक्शनिस्ट तो है नहीं, ये भी गलती हो सकती है, इस तरह का ये हो सकता है, तो हमें डर भी लगता है क्योंकि हम कोई काम कर रहे हैं, हमसे कोई गलती हो गई तो डर तो लगेगा ही ना कि ये गलत हो गया, ओ अब क्या होगा, अच्छा उसके बाद हम पछतावा करते हैं। तो इस चीज़ को निकाल दीजिए मन से। आप कीजिए गलतियाँ, गलतियाँ कीजिए। देखिए गलतियों से ही तो हम सीखेंगे, ऐसे कैसे सीखेंगे? अगर हम गलती कर रहे हैं इसका मतलब हम कोई काम करने का प्रयास तो कर रहे हैं। ये चीज़ें हमें समझनी चाहिए। और हम क्या करते हैं उस चक्कर में हम बिल्कुल बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते इस तरफ कि भाई नहीं हमें तो परफेक्शनिस्ट बनना है। तो ये मान के चलिए दुनिया में कोई भी परफेक्शनिस्ट नहीं है, कोई ना कोई किसी ना किसी बात की कमी तो हर किसी में होती ही है, मान के चलिए होती ही है। पर ज़रूरत क्या होती है, बस हमें लगातार प्रयास करना है उस तरफ, मतलब लगातार लगातार काम किए जाना है, तभी संभव हो पाएगा कि हम उसको और बेहतर ढंग से कर पाएं। पर परफेक्शनिस्ट हो ये चीज़ मन से निकाल देनी चाहिए, क्योंकि यही चीज़ हमें खुशियों से कोसों दूर ले जाती है। सेवेंथ पॉइंट इसमें आता है कि हम बेवजह की चिंताएं ओढ़ के बैठ जाते हैं, कोई सिर पैर नहीं होता, वो चीज़ें सोचने लग जाते हैं। जैसे एक लेडी है, अपनी किसी फ्रेंड को मिलने गई, उसको कोई बीमारी हो रखी है, वापस आती है तो कहीं ये मुझे तो नहीं हो जाएगी, ये बीमारी कहीं मुझे तो नहीं हो जाएगी। उसके पास कोई सिम्टम्स ही नहीं है, दूर दूर तक नहीं है, सोच रही है, क्या बेवजह की चिंता है। एक आदमी है, उसके अभी छोटे-छोटे बच्चे हैं, 4-5 साल के, वो ये सोच रहा है कि बड़ा होके क्या बच्चे मेरे को अपने पास रखेंगे कि मुझे घर से निकाल देंगे। अभी छोटे-छोटे बच्चे हैं।
इससे क्या होता है कि बेवजह की चिंता है, मतलब जिनका कोई सिर पैर नहीं है वो चीज़ सोच रहे हैं, फिर उससे क्या होता है, हम कहाँ चले जाते हैं, हम डिप्रेशन में चले जाते हैं, नेगेटिव होते जाते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं। उससे क्या होता है, शरीर का नुकसान होता है। उससे क्या हम खुश होते हैं? नहीं, उससे हम मतलब बहुत ज़्यादा इरिटेटेड हो जाते हैं, हर बात पे झल्लाने लग जाते हैं, गुस्सा आने लग जाता है, क्योंकि डिप्रेशन में जा रहे हैं ना हम, और सोच क्या रहे हैं जिनका कोई सिर पैर ही नहीं है। तो ये चीज़ें हमें खुशियों से कोसों दूर ले जाती हैं। तो देखिए ये है कुछ बातें कि अगर हमें खुश रहना है तो कुछ बातें ऐसी हैं जिनकी केयर करनी, परवाह करनी हमें छोड़ देनी चाहिए। पर इसी के साथ साथ कुछ बातें ऐसी भी हैं कि अगर हम खुश रहना चाहते हैं तो उनकी परवाह करनी चाहिए, उनकी केयर करनी चाहिए। इस बारे में मैं अगली वीडियो में आपको ज़रूर बताऊंगी। वैसे एक बात तो है कि कामयाब आदमी खुश हो ना हो, पर खुश रहने वाला आदमी कामयाब ज़रूर होता है। और वैसे खुश होने का मतलब ये नहीं है कि इनकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। कोई आदमी खुश है तो ये नहीं सोच लेना चाहिए कि इसका मतलब तो इसकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। प्रॉब्लम तो होती है, प्रॉब्लम तो हर एक की लाइफ में है, पर उन्होंने समझ लिया है कि प्रॉब्लम तो आएगी, उसको डील करना है, उसको फेस करना है। प्रॉब्लम से ऊपर उठ के उन्होंने जीना सीख लिया है। ये होती है बात। वैसे आप बताइए आप क्या सोचते हैं इस बारे में, आपके कमेंट्स का मुझे इंतजार रहेगा। तो कल फिर मिलूंगी, तब तक स्माइल भी रखिए और पॉजिटिव रहिए और पॉजिटिव सोचिए। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल सब्सक्राइब कर लिया तो आपका बहुत बहुत और बहुत सारा धन्यवाद। नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और सब्सक्राइब करने के साथ साथ ना इसमें जो एक बेल का बटन है ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको लगता है कि हाँ ये वीडियो किसी और के काम आ सकती है तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, बाय।